Hello friends, welcome to my channel pregnancy care with Megha. मैं मेघा आपका अपने चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप लोग? I think सभी स्वस्थ होंगे और बहुत ही खुश होंगे। दोस्तों, जब कोई महिला माँ बनने वाली होती है तो उसके मन में बहुत सारी खुशी होती है, लेकिन कभी-कभी किन्हीं कारणों के कारण आपका गर्भपात हो जाता है या मैं कहूँ Abortion हो जाता है। Abortion होने के बाद क्या सावधानियां रखना ज़रूरी होता है, तो आज के इस वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ कुछ बहुत ही इम्पोर्टेंट टिप्स जो आपके बहुत ही काम आने वाले हैं। अगर आज का ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे अच्छा लगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। देखिए दोस्तों, miscarriage होना शारीरिक और मानसिक दोनों तरीके से ही आपके लिए कष्टदायक होता है और इसके लिए कई कारण जिम्मेदार हो सकते हैं। लेकिन दोस्तों, उन कारणों के साथ जा, को जानने के साथ साथ आपको अपनी सेहत का भी बहुत अधिक ध्यान रखने की ज़रूरत होती है। Miscarriage के बाद अक्सर गिल्ट, क्रोध या मैं कहूँ गुस्सा आना या फिर आपको कभी-कभी डिप्रेशन भी हो जाता है। उनमें खून की कमी का भी जोखिम हो सकता है। गर्भपात कराने वाली महिला को गंभीर पीठ में दर्द, खून की कमी, तनाव, टेंशन, इन सभी चीज़ों का सामना करना पड़ सकता है। तो इन सभी चीज़ों को नियंत्रित रखने के लिए आपको किन-किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। सबसे पहली जो चीज़ होती है दोस्तों, सब चीज़ों में सबसे पहले आता है आपका अच्छा और संतुलित खाना। देखिए, अपने खाने में हरी पत्तेदार सब्जियां, सूखे मेवा, अदरक, लहसुन, तिल और दूध ज़रूर शामिल करें। प्रोसेस फूड या फिर बहुत सारी चीनी वाली चीज़ें या फिर ठंडी जो कोल्ड ड्रिंक्स होती हैं, इन सभी चीज़ों को आपको खाने से बचना चाहिए। ये चीज़ें आपकी सेहत के लिए अच्छी नहीं होती हैं और आपको अपनी डाइट में बहुत सारे हेल्दी फूड जैसा कि मैंने बताया है वो ऐड करें। और लिक्विड में आप छाछ पी सकते हैं, आप नारियल पानी पी सकते हैं, जूस आप ले सकते हैं। विटामिन डी, आयरन और कैल्शियम जैसे सप्लीमेंट डॉक्टर आपको देती है तो उनका ज़रूर सेवन कीजिए। दूसरा है, आपको हैवी वर्कआउट करने से बचना चाहिए। कपड़े, बर्तन धोने या पानी की बाल्टी उठाने सहित वजन उठाने वाली सारे कामों से आपको बचना चाहिए। ये आपके लिए काफ़ी नुकसानदायक हो सकते हैं। बिल्कुल भी आपको व्यायाम या एक्सरसाइज नहीं करनी है, जितना हो सके थोड़े दिन रेस्ट कीजिए। हेल्दी रहने के लिए आपको कम से कम आठ घंटे सोना बहुत ज़रूरी होता है और अगर आपका Abortion हुआ है तो उसमें भी आपको रेस्ट करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। तीसरा है, गर्म पानी का सेवन करें। देखिए, Abortion के बाद पानी की कमी हो सकती है, इसलिए कब्ज से बचने और हाइड्रेट रहने के लिए आपको गुनगुने पानी का सेवन करना बहुत ज़रूरी होता है।
नेक्स्ट है बॉडी मसाज करवाएं। देखिए, अपनी बॉडी को आराम देने के लिए और अपनी बॉडी में मांसपेशियों को सही तरीके से काम करने के लिए आपको मालिश बहुत ज़रूरी होती है। आप इतने दर्द से गुजरी हैं और आपको शांत और तनाव मुक्त रहने की ज़रूरत है। मालिश आपके लिए काफ़ी अच्छी हो सकती है। सरसों का या तिल के तेल का प्रयोग abortion के बाद होने वाले दर्द या ऐंठन को कम करने में मदद करता है। इसलिए दर्द को कम करने और शरीर में गर्मी पैदा करने के लिए आप पैरों और हथेलियों की मालिश ज़रूर करवाएं। आप हॉट कंप्रेशन कर सकती हैं। देखिए, गर्भपात के बाद आपको ऐंठन हो सकती है, इसलिए गर्म बैग दर्द को कम करने के लिए काफ़ी उपयोगी होता है। इससे आप काफ़ी ज़्यादा बेहतर महसूस करेंगी। नेक्स्ट है कि गर्भपात अगर आपका हुआ है, abortion हुआ है, उसके तुरंत बाद आप दोबारा प्रेग्नेंट होने से बचें। देखिए, गर्भपात के तीन महीने बाद आप अपनी गर्भावस्था की योजना बना सकती हैं। यदि abortion छः महीने के बाद हुआ है तो एक साल के अंतराल की आवश्यकता होती है, क्योंकि आप कब दूसरा बेबी प्लान करें ये इस चीज़ पर डिपेंड करता है कि आपका जो abortion हुआ है वो कितने महीने का हुआ है। आप abortion के आठ सप्ताह बाद रिलेशन बनाना शुरू कर सकती हैं। अपना मेडिकल चेकअप कराना बिल्कुल भी ना छोड़ें। यदि आप उनमें से एक हैं जिनका abortion हो चुका है तो अपने स्वास्थ्य का बहुत अधिक ध्यान रखने, अपने चिकित्सक को शरीर में किसी भी चेंजेस के बारे में बताना ना भूलें। ये खून की कमी, चक्कर आना, उल्टी महसूस होना, सभी चीज़ें अपने डॉक्टर को ज़रूर बताएं, क्योंकि आपके बॉडी बहुत सारे चेंजेस से गुजर रही होती है और इन चेंजेस का आपके डॉक्टर को पता होना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि जब भी आप नेक्स्ट प्रेगनेंसी करें ले करेंगे या फिर मैं कहूँ जब आप नेक्स्ट बेबी प्लान करेंगे तो उस समय आपके डॉक्टर को आपके बारे में पूरी जानकारी हो सके, जिससे कि वो आपके पहले abortion का रीज़न जान सके और अगली बार आपको इस समस्या का सामना ना करना पड़े। तो ये थी वो चीज़ें जो आपको ध्यान रखना बहुत ज़रूरी होता है और उम्मीद करती हूँ आज का ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेशनल लगा हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you for watching pregnancy care with Megha. Thank you. नमस्कार।